ऑलराइट गाइस, सब PHP के डिस्कशन में हमने बात करी थी मल्टी डायमेंशनल अरेज की, हमने काफ़ी आगे तक अपने डिस्कशन को पहुंचाया। आज के इस वीडियो में देखेंगे हम लोग कि हमारा जो ग्लोबल वेरिएबल्स हैं PHP में वो क्या होते हैं। गाइस अगर आप लोगों ने अभी तक ये playlist एक्सेस नहीं करी है तो इसको ज़रूर कर लें एक्सेस, क्योंकि यहीं पर मैंने सारी स्टेप बाय स्टेप PHP के कॉन्सेप्ट्स को कवर किया है। और ऊपर यहाँ क्लिक करके इसको बुकमार्क और यहाँ क्लिक करके इसको सेव ज़रूर कर लें। और अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे हमारे ग्लोबल वेरिएबल्स क्या होते हैं PHP में, Local Variables क्या होते हैं PHP में, ठीक है। तो विजुअल स्टूडियो कोड पे मैं वापस आ जाऊँगा यहाँ पर, और उससे भी पहले अगर आपका XAMPP start नहीं है तो आप लोग अपने XAMPP को ज़रूर स्टार्ट कर लेना, क्योंकि XAMPP को अगर आप लोगों ने स्टार्ट नहीं किया तो आपकी जो PHP files हैं वो एग्जीक्यूट नहीं हो पाएंगी। XAMPP start करके आपको अपाचे सर्वर चालू करना है। अपाचे सर्वर रिस्पॉन्सिबल होता है आपका आपकी फाइल्स को सर्व करने के लिए इस पोर्ट पर। तो जब भी आप लोग रिलोड करेंगे अपने इस पेज को जो कि हमने बुकमार्क किया है, तो क्या होगा, मुझे पेज मिलेगा, सारी फाइल्स मिलेंगी इसमें। तो मैं एक नई फाइल जल्दी से बनाऊँगा यहाँ पर, इसका नाम रखूँगा ट्वेंटी अंडरस्कोर और उसके बाद मैं यहाँ पर scope dot P H P, ठीक है, Local अंडरस्कोर ग्लोबल लिख देता हूँ, local underscore global underscore scope dot P H P. तो जल्दी से सबसे पहले मैं, मैं कुछ इस तरह से लिखूँगा और scope की बात कर लेते हैं सबसे पहले, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ welcome to scope and local global vars in PHP। सबसे पहले ये लिख लेते हैं। अब देखो, सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर हम लोग कि जो हमारा PHP है उसमें scope क्या होता है, ठीक है। तो scope का मतलब होता है आ, कि आपका एक वेरिएबल कहाँ पर एक्सेस है, एक्सेसिबल है। तो जैसे मान लो मैंने यहाँ पर लिखा dollar A is equal to ninety eight और मैंने यहाँ पर लिख दिया डॉलर एको ए, ठीक है। अगर मैं ऐसा करूँगा, मैं बी आर लगा लेता हूँ यहाँ पर, अगर मैं ऐसा करूँगा और अपने पेज को रिलोड करूँगा, यानी कि ये 28 वाला जो मेरी फाइल बनी हुई है, तो नो सरप्राइजेस व्हाटसोएवर मुझे 98 देखने को मिलेगा स्क्रीन में। लेकिन अगर मेरे पास एक फंक्शन होता, जैसे कि मैं यहाँ पर एक फंक्शन बना देता हूँ, यहीं पर बनाता हूँ एक फंक्शन और उसका नाम प्रिंट वैल्यू रख देता हूँ और इसके अंदर मैं डॉलर एक वेरिएबल देता हूँ और मैं कहूँगा कि echo the value of your variable is, और उसके बाद यहाँ पर डॉलर वैर यहाँ पर दे देता हूँ। तो उससे क्या होगा कि जो भी मेरे वेरिएबल की वैल्यू होगी वो यहाँ पर प्रिंट हो जाएगी, ठीक है। तो ये ना करके अगर मैं वैर हटा दूँ यहाँ से और यहाँ पर डॉलर ए कर दूँ और ए की वैल्यू यहाँ पर मैं कर दूँ 97, तो आप लोग मुझे नीचे कमेंट में बताओ कि अगर मैंने इस फंक्शन को रन किया तो क्या प्रिंट होगा। मैं यहाँ पर इसको रन करूँगा और यहाँ पर मैं लिखूँगा कुछ इस तरह से प्रिंट वैल्यू। तो जब मैं यहाँ पर प्रिंट वैल्यू लिखूँगा तब क्या होगा, क्या मुझे 98 प्रिंट होकर मिलेगा या मुझे 97 प्रिंट होकर मिलेगा। मैं एक काम करता हूँ, इसको ऊपर लगा देता हूँ ऐसे, ये ग्लोबल वेरिएबल है मेरा डॉलर ए, और यहाँ पर मैंने एक Local वेरिएबल बनाया है, तो यहाँ पर 97 ही प्रिंट होकर मिलेगा क्योंकि ये इसकी अपनी प्रॉपर्टी है। जो print function, sorry print value function है वो अपने वेरिएबल्स का सेट अलग से मेंटेन करता है और उसकी जो वैल्यूज़ है वो उसकी अपनी है और वही वो प्रिंट करके दिखाएगा, ठीक है। तो अगर मैं इसको रिलोड करूँ अभी तो यहाँ पर देखो 97 आ गया है, 98 जो था वो मैंने यहाँ पर जो एको लगाया है इसका रिजल्ट है। लेकिन अगर मैं ये हटा दूँ यहाँ से, अब सबको कमेंट करना है, मुझे बताना है कि क्या होगा। Dollar A is equal to ninety seven हटा दिया है मैंने, तो अब आप लोगों को लग सकता है कि 98 प्रिंट होकर मिलेगा क्योंकि ये ग्लोबल वेरिएबल की वैल्यू ले लेगा, लेकिन ऐसा नहीं है। मैं आपको लोगों को दिखाता हूँ होगा क्या, एरर आएगा। ये बोलेगा कि क्या कर रहे हो, अनडिफाइंड वेरिएबल को कहाँ से प्रिंट कर रहे हो भाई, तो ऐसे बोलेगा ये, क्योंकि इसके लिए जो प्रिंट वैल्यू फंक्शन के अंदर डॉलर ए है वो डिफाइंड नहीं है, डॉलर ए का scope फंक्शन के बाहर है। तो PHP के अंदर जो ग्लोबल वेरिएबल्स होते हैं उनका जो scope होता है वो फंक्शन के बाहर होता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं डिफाइन करूँ Local वेरिएबल को, तो Local वेरिएबल का मतलब है कि एक फंक्शन के विद इन उसका scope रहता है, ठीक है, Local scope रहता है, ठीक है। तो ये है हमारा Local वेरिएबल, और ग्लोबल scope उसका रहता है जो कि हमारे बाहर वेरिएबल्स डिक्लेयर्ड है, और ये है मेरा ग्लोबल वेरिएबल। तो अगर मैं यहाँ पर इसको मार्क कर दूँ तो ये ग्लोबल वेरिएबल है, और अगर मैं इसको यहाँ पर मार्क कर दूँ तो ये एक Local वेरिएबल है, सॉरी ये नहीं, I am sorry, ये एक Local वेरिएबल है, ठीक है, क्योंकि ये फंक्शन के अंदर Local है। तो अगर मैं यहाँ पर एक्सेस करना चाहता हूँ बाहर वाले ए को, तो क्या मैं नहीं कर सकता? ये तो अनफेयर होगा अगर मैं नहीं कर पाया PHP के अंदर, इतनी बड़ी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज और वो मुझे बाहर के वेरिएबल्स भी एक्सेस करने नहीं दे रही है। अगर मैं बाहर के वेरिएबल एक्सेस करना चाहता हूँ तो मुझे एक कीवर्ड का इस्तेमाल करना पड़ेगा जिसका नाम है ग्लोबल, और मैं यहाँ पर लिख दूंगा ग्लोबल डॉलर ए। इसका मतलब है कि give me the access to this global variable, और कॉमा करके अगर एक और डॉलर बी होता है यहाँ पर, तो आप ऐसे कॉमा लगा के डॉलर बी भी लिख सकते हो, ठीक है, मल्टीपल वेरिएबल्स भी लिख सकते हो। तो आपने ये कह दिया कि भाई जो ग्लोबल वेरिएबल ए और बी है मुझे उसको एक्सेस करवा दो। तो क्या होगा कि डॉलर ए और डॉलर बी जो है वो आपके यहाँ पर the value of your variable A is dollar A and B is dollar B ऐसे लिखते हैं, ठीक है। तो क्या होगा अभी यहाँ पर मुझे प्रिंट होकर मिलेगा ए और बी की वैल्यू। ए और बी की वैल्यू क्या है, 98 और 9, ठीक है। तो मैं अगर अभी यहाँ पर रिलोड करूँ तो मुझे 98 और 9 मिला। लेकिन अगर ये नहीं होता यहाँ पर, यानी कि अगर मैं इसको कमेंट आउट कर देता कुछ इस तरह से, तो ऑब्वियसली आपको एरर मिलता कि ये जो वेरिएबल्स हैं डिफाइंड नहीं है। तो ग्लोबल कीवर्ड क्या करेगा, ग्लोबल कीवर्ड आपके जो ग्लोबल स्कोप में वेरिएबल है उसको उठाकर ऐसा प्रतीत करा देगा कि ये यहाँ पर था। तो ऐसा प्रतीत करा देगा तो क्या अगर मैं चेंज कर दूँ dollar A is equal to hundred और dollar B is equal to thousand, तो क्या ये चेंजेस परमानेंट रहेंगे? क्या ये चेंजेस फंक्शन के विद इन रहेंगे, या फिर इस फंक्शन को कॉल करने के बाद भी अगर मैं लिखूं the value of your variable, मैं एक काम करता हूँ यहाँ पर बी आर लगा लेता हूँ। अब ये जो प्रोग्राम है इसका आउटपुट हमें बताएगा कि क्या हम चेंज कर सकते हैं फंक्शंस के अंदर ग्लोबल वेरिएबल्स को या नहीं। तो मैंने यहाँ पर dollar A is equal to सौ कर दिया, dollar B is equal to हज़ार कर दिया। नो सरप्राइजेज, यहाँ पर तो सौ और हज़ार ही प्रिंट होगा, लेकिन क्या दूसरी लाइन में भी सौ और हज़ार प्रिंट होगा? क्या ग्लोबल कीवर्ड से ग्लोबल वेरिएबल्स को लाने से हम ग्लोबल वेरिएबल्स को चेंज भी कर सकते हैं? ये एक सवाल है। तो इस सवाल का जवाब है हाँ। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, मैं रिलोड करूँगा तो दोनों लाइन्स जो है सेम ही चीज़ प्रिंट करेंगी, यानी कि हमारी जो ग्लोबल वेरिएबल्स की वैल्यू है वो चेंज हो गई है। तो कुछ प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में क्या होता है, लोकल और वेरी ग्लोबल वेरिएबल्स अलग अलग होते हैं। अगर आपने ग्लोबल कीवर्ड से ग्लोबल वेरिएबल मंगाया तो होगा क्या कि आपका यहाँ पर PHP के अंदर अगर हम बात करें तो ग्लोबल वेरिएबल क्या करेगा आपका, ग्लोबल वेरिएबल ग्लोबल कीवर्ड क्या करेगा कि ग्लोबल वेरिएबल को लेकर आएगा, और अगर आपने चेंज कर दिया ग्लोबल वेरिएबल को तो वो चेंज परमानेंट हो जाएगा ग्लोबल वेरिएबल के अंदर। तो ये था हमारा लोकल और ग्लोबल वेरिएबल, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोगों को एक चीज़ और दिखाना चाहूँगा, और यहाँ पर मैं यहाँ पर मैं बी आर लगाऊंगा पहले, और यहाँ पर आप लोगों को ये प्रिंट करके दिखाऊंगा, ठीक है। और ग्लोबल्स आप लोगों को प्रिंट मैं करके दिखाऊंगा, और आप लोग देखो यहाँ पर क्या होगा। उप्स, मैंने यहाँ पर वैर डंप करना चाहिए था इसको, वैर डंप, और वैर डंप मैं करूँगा तो रिलोड करता हूँ इसको। हाँ, ये देखो जो यहाँ पर आपका ग्लोबल्स है इसके अंदर आपके सारे के सारे ग्लोबल वेरिएबल्स जो कि आप लोगों को, आप लोगों के पास हैं वो प्रिंट हो जाते हैं। तो यहाँ पर ये एक एरे है जिसका साइज सेवन है। तो यहाँ पर आप लोग देखो ये एक एसोसिएटिव एरे है। अगर मैं यहाँ पर क्या करूँ, सुपर ग्लोबल्स को दे दूँ बी तो वो मुझे सौ देगा, अगर ए दे दूँ तो वो मुझे सौ देगा, सॉरी हज़ार देगा बी में और ए में सौ देगा, जो भी वैल्यू है उसकी। तो अगर मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से एको करूँ, यानी कि मैं इसको अगर आ, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ prints all the global variables, और मैं लिखता नहीं हूँ इसको, मैं जल्दी से आप लोग को ए और बी करके दिखा देता हूँ। पहले ए मैंने यहाँ किया और बी मैंने यहाँ पर कर दिया, ठीक है। तो ए और बी दोनों मुझे यहाँ पर मिल जाएंगे, एक इंट हंड्रेड है, एक इंट हज़ार है मेरा, ठीक है। तो ग्लोबल्स जो है हमारा, इसको सुपर ग्लोबल बोलते हैं, और डॉलर ग्लोबल्स जो हमारा वेरिएबल होता है वो सारे ग्लोबल वेरिएबल्स को स्टोर करता है। तो सारे ग्लोबल वेरिएबल्स एक एरे में स्टोर होते हैं जिसका नाम होता है ग्लोबल्स। तो कभी भी आप लोगों को सारे ग्लोबल वेरिएबल्स चाहिए तो आप लोग यूज़ कर सकते हैं इसको। सो आई होप कि ये जो लोकल ग्लोबल वेरिएबल्स की कहानी है ये आप लोगों को समझ में आ गई होगी। सो गाइस, ये कोर्स अभी तक कैसा चल रहा है, फास्ट, स्लो, मीडियम, ठीक ठाक, मुझे कमेंट में जल्दी से बता दो। और ये जो सारा का सारा Source कोड है इसको डिस्क्रिप्शन में मैं, अगर आप लोगों को नहीं मिले तो मुझे ज़रूर बताना, मैं सारा का सारा Source कोड जो है डिस्क्रिप्शन में आप लोगों के लिए डाल दूंगा। अभी के लिए गाइज इस वीडियो में इतना ही। आ, इस वीडियो को लाइक करना यार बिल्कुल भी मत भूलना, और ये जो playlist है PHP tutorials की इसको एक्सेस करना भी बिल्कुल मत भूलना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.